Everyone, so lipid metabolism में आज हम सबसे complex reaction fatty acid synthesis को सबसे पहले देखेंगे, फिर आगे चल के beta oxidation, कोलेस्ट्रॉल Metabolism काफ़ी इजी हो जाएगा। सो, अगर अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर दें, bell icon भी दबा दें, पूरा वीडियो एंड तक देखें क्योंकि ये थोड़ी सी टफ रिएक्शन है समझाने के लिए भी और समझने के लिए भी। सो, अगर आप एंड तक देखेंगे तो ज़रूर समझ में आ जाएगा। और आखिरी में अगेन एक क्वेश्चन है, ध्यान लगा के सुनिए, सो उसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। सो शुरू करते हैं fatty acid synthesis. Fatty acid synthesis में ये fatty acid synthesis complex हमें समझना है। सो अब हम इसे कैसे समझ सकते हैं आसान तरीके से, अब हम देखते हैं। सो बेसिकली आपको पता होना चाहिए हर रिएक्शन हो क्यों रही है। जैसा कि आपको मैं हमेशा कहता हूँ, Fatty acid synthesis क्यों होगा? बेसिकली जब आपकी बॉडी वेल फैट स्टेट में है, आप अच्छे से कार्बोहाइड्रेट्स लिए हैं, प्रोटीन्स लिए हैं, सो अब आपकी बॉडी क्या चाहेगी कि जो भी एक्सेस है उसे फैटी एसिड्स में कन्वर्ट कर दिया जाए, ताकि जब भी स्टार्विंग होगी तब इसे हम एनर्जी के लिए यूटिलाइज कर सकें। अब फैटी एसिड स्टोर कैसे होगा? ट्राइएसाइल ग्लिसरॉल के फॉर्म में स्टोर होगा, ग्लिसरॉल से कंबाइंड होके। और ये हम अलग रिएक्शन पढ़ते हैं, टीएजी synthesis. आज हम पढ़ रहे हैं fatty acid synthesis. साइट आपको पता है और एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल है, मतलब इन साइटोप्लाज्म है। सो अब शुरू करते हैं। अब इसको मैं चाहता हूं आप एक एग्जाम्पल की तरह याद रखिए। बेसिकली अब मैं आपसे जो भी कुछ कहूंगा आप समझिए आप एक फैक्ट्री ओनर है और उस फैक्ट्री ओनर का काम है फैटी एसिड बनाना, ठीक है। सो अब सबसे पहले फैक्ट्री ओनर साहब आप बताइए आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है। सो आप बोलेंगे कि देखिए मेरे को फैटी एसिड बनाना है, इतना बड़ा फैटी एसिड है, I require source for carbon atom, R C O H होता है। सो कार्बन एटम का सोर्स क्या है? Acetyl coenzyme A. अभी एसिटाइल कोएंजाइम में जैसे ही मैंने बोला आपको क्लिक करा होगा कि ग्लाइकोलाइसिस में पायरुवेट पीडीएच के प्रेजेंस में एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाता था, यहां से टीसीए साइकिल का फेट आपको पता है। सो एसिटाइल कोएंजाइम में एक सोर्स वहां से मिलेगा और दूसरा beta oxidation भी यदि आपको याद हो, हम आगे और देखेंगे, सो उसमें भी दो कार्बन यूनिट एसिटाइल कोएंजाइम में रिलीज होते जाते हैं, ठीक है। सो अब आपको उन एसिटाइल कोएंजाइम ए दो कार्बन यूनिट को बहुत बार जोड़ जोड़ के आपको अल्टीमेटली क्या बनाना होगा, एक फैटी एसिड बनाना है, सपोज पाल्मेटिक एसिड बनाना है 16 कार्बन का, ठीक है। और आपने क्या बोला कि मुझे रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट चाहिए रहेंगे एनएडीपीएच के फॉर्म में और एनर्जी चाहिए एटीपी के फॉर्म में। सो ठीक है, आपकी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो गई, आपको पता है आपकी साइट है साइटोप्लाज्म। सो अब आप बनाना शुरू करिए, क्या दिक्कत है। सो आप बोलेंगे नहीं ये माइटोकॉन्ड्रिया में है क्या, एसिटाइल कोएंजाइम है, इस माइटोकॉन्ड्रिया वाले एसिटाइल कोएंजाइम को साइटोप्लाज्म में ला कर दो क्योंकि मेरे को साइटोप्लाज्म में fatty acid synthesis करना है। सो बॉडी करेगी कि ठीक है आपको माइटोकॉन्ड्रिया से साइटोप्लाज्म में लाके देगी एसिटाइल कोएंजाइम ए।
अब फ्रीली परमिएबल तो है नहीं, सो उसको पहले ऑक्सैलो एसिटेट से कंबाइन करना पड़ेगा और ये रिएक्शन भी आपको कहीं ना कहीं याद होगी। सो ये क्या बनाता है, सिट्रेट। सिट्रेट बन रहा है, सो एंजाइम का नाम हुआ सिट्रेट सिंथेस। अब ये सिट्रेट जो है ये जरूर ट्रांसपोर्टेबल है, एक टीसीए ट्रांसपोर्टर होता है ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड, क्योंकि सिट्रेट ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड है, सो सिट्रेट ट्रांसपोर्ट हो गया। अब साइटोप्लाज्म में आपके पास आ गया सिट्रेट, सो अब आपने सिट्रेट को तोड़ दिया, सिट्रेट लाइज, और वापस से आपको एसिटाइल कोएंजाइम ए मिल गया। ये ऑक्सैलो एसिटेट का क्या करेंगे, इसको आप अल्टीमेटली पायरुवेट में कन्वर्ट कीजिए, पायरुवेट को वापस अंदर पहुंचा दीजिए क्योंकि पायरुवेट से बन रहा था ये, ठीक है। और इसी प्रोसेस में एनएडीपीएच भी मिलेगा और एनएडीपीएच एचएमपी शंट से भी मिलेगा। सो ये आपकी दोनों रिक्वायरमेंट पूरी हो गई Fatty Acid Synthesis की। सो अब आपने कहा ठीक है अब मैं बना सकता हूं। अब आपको दो कार्बन से सोलह कार्बन बनाने हैं। सो आप सबसे पहली स्टेप क्या सोचेंगे, आप सबसे पहले मोटिवेट करना चाहेंगे किसको, दो कार्बन वाले को। सो मोटिवेशन कैसे होगा, सबसे पहले मेलोनाइल कोएंजाइम ए फॉर्मेशन होगा। इसका मतलब जो दो कार्बन है उसमें हम एक कार्बन और ऐड करके उसे तीन कार्बन का कन्वर्ट कर देंगे, तो कार्बोक्सिलेज एंजाइम हो जाएगा, एसिटाइल कोएंजाइम है वैसे का वैसा। बायोटिन एक बहुत इंपॉर्टेंट कोफैक्टर है इसके लिए और इसमें हमें एटीपी लगेगी। सो ये आपको एक रिएक्शन याद रखनी है स्टार्ट करने से पहले, बस। अब कोई एक्स्ट्रा रिएक्शन नहीं है। अब हम प्रॉपर स्टार्ट करते हैं, Fatty Acid Synthesis complex को समझते हैं। So fatty acid synthase complex को समझने के लिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। ये कई बार मैं आपको अलग-अलग चीजें बताऊंगा, उनको क्लब करके समझिए। So fatty acid synthase complex क्या है, सबसे पहले डायमर है, ठीक है। दो आइडेंटिकल यूनिट्स हैं, एक्स शेप्ड है, मतलब ये एक एक्स, ये एक और एक्स इधर रहा होगा। सो दो आइडेंटिकल यूनिट्स हैं और वो दोनों एक दूसरे से कंबाइंड है और एक जैसा काम कर रही है। ये हार्पर का डायग्राम है, बेसिकली दो आइडेंटिकल यूनिट्स है, एक यहाँ और एक ऐसी की ऐसी यहाँ। अब ये जो मैंने बीच बीच में लिख रखा है ये क्या है, बेसिकली ये एक यूनिट है, इसमें एंजाइम्स है। कितनी एंजाइम है, एक दो तीन चार पाँच छः, और मतलब ये छह एंजाइम है और एक एसीपी है, एसाइल कैरियर प्रोटीन, ठीक है। और ऐसे के ऐसी छह एंजाइम और एसाइल कैरियर प्रोटीन वहां पे भी होगा। सो ये छह एंजाइम कौन कौन सी है, ये छह एंजाइम है जिनका मैं शॉर्ट फॉर्म लिखा हूं। कैसे याद रखना है, दो मिनट में बता रहा हूं। सो आपको एंजाइम पता चल गई और एसीपी है, ठीक है। अब, अब आपको क्या करना है, एसीपी पे आपके पास क्या है, एक रेसिड्यू है। आपको पता होगा कि रेसिड्यू का काम क्या होता है कि वो किसी चीज को रिसेप्टर की तरह काम करता है और किसी चीज को अट्रैक्ट करता है। सो जो एसीपी है उस पे पेंटोथेनिक एसिड एसएच रेसिड्यू है। पेंटोथेनिक एसिड क्या है आपका, vitamin B five. ACP has pantothenic acid vitamin B five in form of four phosphopantetheine's that is SH. So आपके पास एक एसएच ग्रुप यहाँ है और एक एसएच आपके पास सिस्टीन रेसिड्यू के फॉर्म में है इन आपका जो दूसरा एंजाइम है कीटो एसाइल सिंथेज में। सो, अभी आप उतना मत याद रखिए, अभी आप बस इतना याद रखिए कि आपके पास दो एसएच ग्रुप हैं, ठीक है। अब मैंने आपसे क्या कहा कि ये जो दो आपके एंजाइम के यूनिट्स हैं ये दोनों हैं आपके एक फैटी एसिड कॉम्प्लेक्स में, और ये दोनों में जो है एंटी पैरेलल ओरिएंटेशन है। एंटी पैरेलल ओरिएंटेशन का मतलब क्या है, अगर प्रॉपर रिएक्शन की बात होगी सो आपका ये पूरा कॉम्प्लेक्स है, सो इसमें एक है आपका सिस एस एच और एक है आपका पैन एस एच। सो पैन एस एच का मतलब क्या है, ये एसीपी रहा होगा इधर और यहाँ रहा होगा आपका कीटो एसाइल सिंथेज, और जो आपका दूसरा साइड चल रहा है वो बिल्कुल एंटी पैरेलल है, ठीक है। सो ये आपकी एक रिएक्शन हुई। अब इसे हम समझना शुरू करते हैं। सो बेसिकली आपको मैं बताता हूँ ये एंजाइम याद कैसे रखना है। देखो आपने शुरुआत कहाँ से की, आपके पास क्या था, एसेटाइल कोएंजाइम है और आपने एसेटाइल कोएंजाइम ए को बनाया मेलोनाइल कोएंजाइम है। सो आपके पास एसेटाइल कोएंजाइम है और मेलोनाइल कोएंजाइम ए है। अब आपका सबसे पहला रोल क्या है कि आप उन्हें बिल्कुल एक, एक प्रकार से आप ऐसा समझ लीजिए आप उन्हें कंबाइंड करने वाले हैं, और कंबाइंड करके जो प्रोडक्ट बनेगा वो है आपका कीटो एसाइल। इसलिए एंजाइम का नाम क्या है, कीटो एसाइल सिंथेस, ठीक है। अभी समझाऊंगा मैं कैसे प्रोडक्ट बन रहा है। अब फिर आपका काम क्या रहेगा, इस प्रोडक्ट को रिड्यूस करेंगे आप। रिड्यूस कैसे करेंगे, रिडक्टेज से, फिर जो बना उसको फर्दर रिड्यूस करेंगे डिहाइड्रेटेज से। याद रखिए डिहाइड्रेटेज भी एक फॉर्म का रिडक्शन ही है, ठीक है, वाटर निकाल रहे हैं आप। फिर जो बना उसको फर्दर रिडक्-, रिड्यूस करेंगे इनॉयल रिडक्टेज से, ठीक है। सो मतलब आपको क्या याद रखना है, दो में है आपका कंडेंसेशन, ये कंडेंस कर दिया आपने एक प्रोडक्ट के फॉर्म में, फिर तीन है आपकी रिडक्शन, ठीक है, और फिर ये लास्ट है आपका थायोस्ट्रेज, इससे आप क्लीवेज कर देंगे, जो भी आपका बना है सब तोड़ देंगे, और ताकि आपको अल्टीमेटली जो प्रोडक्ट चाहिए वो मिल जाए। ये चीज हो गई। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज और ध्यान रख लीजिए, एक होता है एसेटाइल, एसेटाइल का मतलब दो कार्बन यूनिट, ठीक है, और एक होता है एसाइल मतलब A C Y L. So A C Y L क्या होता है आपका, basically A C Y L is something जो एक पर्टिकुलर, अ, अ, जो फैटी एसिड है उसके नाम पर होता है, जैसे पाल्मेटॉइल या वैसा। सो आपको एसाइल बनाना है एसेटाइल से, ठीक है। अब ये एसाइल आपको अगर फोर कार्बन का जैसे इस रिएक्शन में दिख रहा है, सो ऐसे अल्टीमेटली यदि आपको मैं कहूं कि आपको पाल्मेटिक एसिड बनाना है, सो ये एसाइल ग्रुप कितने कार्बन का हो जाएगा, सिक्सटीन कार्बन का। सो अब हम देखेंगे कि वो चीज़ होती कैसे। सो आपको जो वो याद रखना है सीक्वेंस, वो क्या है, एसेटाइल, मेलोनाइल, एक ही बात हो गई, फिर कीटो एसाइल, फिर कीटो एसाइल से अल्टीमेटली आपको क्या चाहिए, एसाइल चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। सो अब इतनी चीज़ हो गई, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है समझ रहा हूँ, पर एक बार बने रहिए। सो अब देखिए, अब अपन इस रिएक्शन को अच्छे से देखते हैं। सो बेसिकली क्या होगा कि आपका ये आपके पास fatty acid synthesis complex है, मैंने आपसे कह दिया दोनों एंटी पैरेलल है, ठीक है, आप देख सकते हैं एंटी पैरेलल का मतलब क्या होगा, ठीक है। अब सबसे पहले क्या है, मैंने आपसे कहा एसेटाइल कोएंजाइम है और मेलोनाइल कोएंजाइम ए, ठीक है। ये बेसिकली इन टारगेट्स पे आके अट्रैक्ट हो जाएंगे। सो एसेटाइल कोएंजाइम ए भी आ गया, मेलोनाइल कोएंजाइम ए भी आ गया। ये दोनों एंजाइम कंबाइंड इनको कहेंगे मेलोनाइल एसेटाइल ट्रांस एसाइलेज, ठीक है। इसका मतलब कोएंजाइम ए बाहर हो जाएगा और अल्टीमेटली एक प्रोडक्ट बनेगा कीटो एसाइल, ठीक है। अब इन इसके ये दोनों का जो है इनके बीच में एक इंटरमीडिएट बनता है, पहले एसाइल मेलोनाइल, फिर एसाइल मेलोनाइल फर्दर बनाता है कीटो एसाइल। तो आप चाहें तो इसको याद नहीं रखें, आप बस इतना याद रखें कि एसेटाइल और मेलोनाइल कोएंजाइम है इस पे एक्ट करेंगे और फिर अल्टीमेटली अब क्या हो रहा है, ये दो कार्बन का है, ये थ्री कार्बन का है। सो इसमें से एक सी ओ टू निकल जाएगा, सो बच्चा कितना, फोर कार्बन। सो जो फोर कार्बन का कंपाउंड है वो आपका कीटो एसाइल। ये आप देखिए, ये सिस एस एच आपका ऐसे का ऐसे रहा। बेसिकली एसेटाइल आप समझ लीजिए यहाँ पे आके इससे कंबाइंड होके एक सी ओ टू बाहर निकल गया और जो बना वो बना keto acyl with four carbon. So अब आपके पास ये चीज आपको अब मिली, ठीक है, सिस एस एच और पैन एस कीटो एसाइल एंजाइम। इसको हम कहेंगे कीटो एसाइल एंजाइम या एसेटो एसेटाइल। एसेटो एसेटाइल क्यों कहा, क्योंकि दो कार्बन दो कार्बन हो चुके हैं, जो आपका एक सी ओ टू रिमूव हुआ है, सो एसेटो एसेटाइल। सो आपको इतना याद नहीं रखना है, आप बस इतना भी याद रखेंगे कि ये पहली स्टेप और फिर कीटो एसाइल मिल गया। अब कीटो एसाइल मैंने आपको कहा था आपको इसको रिड्यूस करना है। सो रिड्यूस करने के लिए आपको ये तीनों एंजाइम साथ में याद रखना है। रिड्यूसिंग के टाइम के आपको रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट चाहिए रहेंगे, जो कि हमारी एक रिक्वायरमेंट थी, सो वो आपको पता है। अब ये है उनका प्रोडक्ट। इसका मतलब अगर कीटो एसाइल को आप सबसे पहले कीटो एसाइल रिडक्टेज से रिड्यूस करवा रहे हैं, सो हाइड्रोक्सी एसाइल मिलता है। ये आप चाहे तो याद रखें, चाहे तो ना याद रखें। अब हाइड्रोक्सी एसाइल मिला, अब हाइड्रोक्सी एसाइल को डिहाइड्रेटेज से देखिए रिड्यूस करना है, सो हाइड्रोक्सी मिला, सो OH है कहीं ना कहीं हाइड्रोक्सी, सो आप इसमें से डिहाइड्रेटेज कर रहे हैं, सो भी रिडक्शन है, है ना। सो डिहाइड्रेटेज के बाद जो मिलेगा वो मिलेगा अनसेचुरेटेड एसाइल। आपको क्या मिल गया, एसाइल ही तो चाहिए था, पर अनसेचुरेटेड मिला है। सो इसको फिर से इनॉइल मतलब डबल बॉन्ड भी तोड़ रहे हैं रिडक्टेज, सो इसके थ्रू आप एसाइल ग्रुप मिलेगा। सो ये अल्टीमेटली आपका एसाइल एंजाइम मिला आपको फोर कार्बन का। सो अब आपको समझ में आया कि एसाइल फोर कार्बन का मतलब क्या है। अब एसाइल फोर कार्बन का आपको मिला, सो ये आपका पैन एस, ठीक है। अब यहाँ पे ये रिएक्शन देखिए आप, पैन एस एच पे मेलोनाइल एक्ट कर रहा था और फिर इनका कंडेंसेशन होके एक सी ओ टू बाहर निकली। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि पैन एस पे अब ये एक रिएक्शन हो गई, अब इसी रिएक्शन में मैं वापस मेलोनाइल अगर एक्ट करा दूं, सो आपका फोर प्लस थ्री सेवन एक निकल जाएगा। सो आपको क्या मिलेगा, अल्टीमेटली कीटो एसाइल मिलेगा छह कार्बन का, फिर कीटो एसाइल छह कार्बन का मिला, फिर उसकी रिडक्शन हुआ, फिर वो मिला एसाइल छह कार्बन का। सो अब ऐसी रिएक्शन आपको चलाते रहना है, आप ऐसी साइकिल छह बार रिपीट करिए। इस पे फिर से तीन मेलोनाइल जोड़िए, सो नाइन, सो नाइन में से वन गया तो एट, फिर एट से ये बना, फिर एट से फिर फिर फिर, सो ऐसे आप रिपीट करेंगे, सो अल्टीमेटली आपको एसाइल ग्रुप मिलेगा सिक्सटीन कार्बन का।
और ये 16 कार्बन का एसाइल ग्रुप ही हमको चाहिए। सो बेसिकली इसको फिर हम जो हमारा आखिरी एंजाइम है थायोएस्ट्रेस, देखिए आप सारे एंजाइम यूटिलाइज हुए कि नहीं। सबसे पहला एंजाइम आपने बोला कि मेलानाइल एसिटाइल ट्रांसएसाइलेज, फिर आपने बोला कीटो एसाइल सिंथेज, फिर आपने तीन रिडक्शन करवाए, फिर आपको अल्टीमेटली क्लीव करना है थायोएस्टरेज से। सो आपको मिल गया आपका इंडिविजुअल फैटी एसिड और fatty acid synthase complex आपका ऐसा का ऐसा वापस चले जाएगा। सो थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है, पर मेरे ख्याल से आप अगर एक बार इसे समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। सबसे पहले क्या करा, दोनों एसिटाइल और मेलोनाइल को कंडेंस करा के हमने क्या करा, कंडेंस करा के सबसे पहले कीटो एसाइल बनाया। कीटो एसाइल को फिर रिड्यूस करा तीन रिएक्शन से, ये आपके ऊपर याद रखना है कि नहीं। तीन रिएक्शन से कीटो एसाइल को रिड्यूस करा, सो हमें मिला सिर्फ एसाइल। एसाइल को फिर हमने और ज़्यादा कंबाइन करके ये रिएक्शन रिपीट कराई। एसाइल फोर कार्बन का था, सो एसाइल सिक्सटीन कार्बन का लिया और फिर अल्टीमेटली हमें हमारा फैटी एसिड मिल गया। So this is the reaction of a fatty acid complex जिसमें हम Fatty Acid Synthesis कराते हैं। सो, अब आपको ये एंजाइम्स क्लियर हो गए। एसीपी आपको यहीं से समझ में आ रहा है, एसाइल कैरियर प्रोटीन। सो इसका काम ही क्या था, एसाइल कैरियर। अब यहाँ पे क्या है ये आपको अच्छे से पता है, सिस एसएच मैंने कहा तो कौन है और पैन एसएच मैंने कहा तो कौन है, तो ये आपका एसाइल कैरियर प्रोटीन ये है। सो बेसिकली यहाँ पे जो भी एसिटाइल आया है वो अल्टीमेटली यहाँ आ जाएगा, कंबाइन कर जाएगा और एसाइल मेलोनाइल ये इंटरमीडिएट याद रखना है तो ठीक है, अल्टीमेटली कीटो एसाइल बन जाएगा और ये आपकी सारी रिएक्शन ऐसे फर्दर चलती रहेंगी। सो, एक बार थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है बट अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, आप ये साइकिल को एक ब्रीफ ओवरव्यू याद रखें। अब कोई भी टेक्स्ट बुक का साइकिल देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा और जो हाईलाइटेड पोर्शन है वो मैं आपको ग्रुप में ज़रूर भेज दूंगा, सो आप उसे भी देख लीजिएगा। सो, अब मेन हम बात करेंगे रेगुलेशन की। सो, अगर हमने साइकिल अच्छे से समझ ली है तो रेगुलेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। एसिटाइल कोएंजाइम ए कार्बोक्सिलेज जो है ये कमिटेड स्टेप होती है, मतलब अगर ये हो गई तो फिर हमारा सारा काम हो जाएगा। सो, अब इतनी सारी साइकिल पढ़ ली, आप सोचेंगे रिएक्शन कहाँ थी, सो ये रिएक्शन ये है जो आपने सबसे पहले मोटिवेट किया ना, मोटिवेशन ही इंपॉर्टेंट है। यदि आप मोटिवेटेड नहीं है तो आप कोई काम नहीं कर पाएंगे। सो ये सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है। और अब यहाँ पे आपको ये सब आप मेरे को खुद बताएंगे। सिट्रेट क्या था, सिट्रेट हमारा कहाँ पे इंपॉर्टेंट था, सबस्ट्रेट था सिट्रेट। आपने देखा कि सिट्रेट हमारा जितना ज्यादा बनेगा तो उतना ज्यादा हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए बनेगा। सो सिट्रेट कहीं ना कहीं एक सबस्ट्रेट है तो वो बढ़ा देगा इस रिएक्शन को। पाल्मेटॉइल और मेलोनॉइल कोएंजाइम में प्रोडक्ट्स हैं, सो प्रोडक्ट इकट्ठा होगा सो रिएक्शन कम हो जाएंगी। इंसुलिन आपको पता है, इंसुलिन का काम ही होता है ब्लड ग्लूकोज कम कराना, सो Fatty Acid Synthesis बढ़ा देगा। ग्लूकागॉन कम करा देगा। अगर आपकी डाइट फैट फ्री है या वेल फेड है सो आप फैट बनाने की कोशिश करेंगे, पर यदि आप फास्टिंग कर रहे हैं या आप बहुत ज़्यादा फैट डाइट ले रहे हैं तो फिर और Fatty Acid Synthesis बना के बॉडी खुद का नुकसान नहीं कराएगी। सो रेगुलेशन भी आपका एंड हो गया।
सो इन ऑल ये आपकी Fatty Acid Synthesis की रिएक्शन खत्म हुई। एक बार जल्दी से ओवरव्यू लीजिए मेरे साथ, इंपॉर्टेंट है, कॉम्प्लेक्स है, क्यों बना ये पता है आपको, रिक्वायरमेंट्स क्या थी, ठीक है, रिक्वायरमेंट्स जो थी उसको माइटोकॉन्ड्रिया से आप साइटोप्लाज्म में लाए, उसे मोटिवेट करके मेलोनाइल बनाया। अब यहाँ से बहुत कॉम्प्लेक्स है, सो मेलोनाइल से आपने सबसे पहले ये दोनों कंडेंस करा के कीटो एसाइल बनाया, कीटो एसाइल को आपने रिड्यूस करा के सिर्फ एसाइल बनाया, और एसाइल पे फिर फर्दर आपने ये रिएक्शन चलाई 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 तो एसाइल 4 कार्बन को आपने एसाइल 16 कार्बन में कन्वर्ट करके आपका फैटी एसिड बना लिया। सो ये आपकी रिएक्शन थी, आप इसे अब अच्छे से समझ सकते हैं। और अब इस असेसमेंट क्वेश्चन का जवाब दे दीजिए, काफ़ी आसान है, कई बार आया है, सो अब इसका जवाब दे दीजिए। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेसन था, इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि हमारे एफर्ट्स भी जब ही अच्छे होते हैं जब आप लोगों को फ़ायदा होता है। So keep sharing and keep learning. Thank you.